तो ये ना एक मतलब जिससे बहुत जल्दी इम्प्रेस हो जाती हैं लड़कियां, जल्दी नोटिस करती हैं कि यार कितना पता है इसको मेरे बारे में। ये चीज़ें लड़कियों का दिल जीत लेती हैं। का यूज़ करके आप लड़की को अपनी तरफ खींच सकते हैं। अगर आप किसी लड़की को बेहद पसंद करने लगे हैं, उसके तरफ अट्रैक्टेड हैं और चाहते हैं कि वो लड़की भी आप पे इंटरेस्ट लेने लगे, तो इसके लिए कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनका आपको ख्याल रखना है, जो काम आपको करने हैं। अगर आप ये छोटे से काम जो मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में करने लगे तो यकीन मानिए वो लड़की भी आपको पसंद करने लगेगी। कौन सी है वो चीज़ें जो आपको करनी चाहिए, करेंगे इसी बारे में। शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो है रिस्पेक्ट के साथ में उससे बात करें। मैनी टाइम लड़कों को क्या होता है कि देख रहे हैं you know और कमेंट, गंदे गंदे कमेंट पास कर रहे हैं, उसको छेड़ रहे हैं और उनको लगता है कि ऐसे लड़की इंप्रेस हो जाएगी। नहीं, ऐसे लड़की की निगाहों में आप गिर जाएंगे, आपकी इज्जत कम हो जाएगी। आज क्या वो फ्यूचर में भी आपसे बात नहीं करेगी, आपकी शक्ल से भी नफरत करेगी। तो ये कोई तरीका नहीं है किसी को इम्प्रेस करने का। अगर आप किसी को जेन्युइनली इम्प्रेस करना चाहते हैं तो रिस्पेक्ट पे करना सीखिए। जब आप किसी लड़की को रिस्पेक्ट पे करते हैं, इज्जत के साथ में बात करते हैं, तो वो अपने आप ही आप में इंटरेस्टेड होने लगती है। तो ये सबसे बड़ी चीज़ होती है एक लड़की के लिए कि एक लड़का उसकी रिस्पेक्ट करे। तो रिस्पेक्टफुली बात कीजिए, साथ में उसकी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखिए, मतलब अटेंटिव बनिए। लाइक उसे क्या पसंद है क्या नहीं। जब लड़कियां बैठी होती हैं, बात करती हैं, तो अक्सर वो अपनी पसंद नापसंद बातों बातों में बता देती हैं या पता चल ही जाता है। तो इन चीज़ों को आप नोटिस रखिए, अपने दिमाग में रखिए कि उसने कब क्या कहा था, उसे क्या पसंद है, उसे चाय पसंद है या कॉफ़ी पसंद है, वो कितनी शुगर लेती है, उसको तीखा पसंद है या मीठा पसंद है। इस तरह की बातें जो आपको पता है ना, उसको ध्यान रखिए और वो चीज़ें उनके लिए कीजिए। कभी आप जैसे उसके लिए चाय लिया है बिना पूछे और आपको पता है कि वो कॉफ़ी नहीं पीती, आप अपने लिए तो कॉफ़ी लेकर आए हो, उसके लिए चाय, तो इससे उसको एक फील जाएगा कि लड़का कितना ध्यान रखता है मेरा, इसको ये पता है कि मुझे चाय अच्छी लगती है। तो ये ना एक मतलब जिससे बहुत जल्दी इम्प्रेस हो जाती हैं लड़कियाँ, जल्दी नोटिस करती हैं कि यार कितना पता है इसको मेरे बारे में। ये चीज़ें लड़कियों का दिल जीत लेती हैं। तो उनकी छोटी छोटी चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, उनको नोटिस कीजिए और वो काम उनके लिए कीजिए जो उनको पसंद आते हैं। वो छोटे छोटे एफर्ट्स लगाइए, इससे लड़की आप में इंटरेस्टेड होने लगेगी। थर्ड, बीच बीच में जब भी आप बात करें ना, अपना सेंस ऑफ ह्यूमर यूज़ कीजिए। इससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होती है एक लड़की। देखिए, जॉली नेचर, छोटी छोटी बातों का एक you know meaning निकाल के हंस पड़ना, एक फ़नी बिहेवियर दिखाना, ये अच्छा लगता है गर्ल्स को। तो जब आप ऐसा करते हैं तो लड़कियों आपको नोटिस करती है, आपकी तरफ खिंचती है। तो ये भी आप ज़रूर करें। बट हंसी मजाक में और किसी का मजाक उड़ाने में डिफरेंस होता है। लड़कियों को हंसी मजाक अच्छा लगता है, सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा लगता है, बट आप किसी का मजाक उड़ाने लगे सिर्फ उसको अच्छा फील करवाने के लिए तो उसको कभी अच्छा नहीं लगेगा। तो कभी किसी का मजाक मत उड़ाइए, उसका भी नहीं और उसके सामने किसी और का भी नहीं। सिर्फ फन करना है। सो, इसका थोड़ा सा ध्यान रखिए। लेकिन हाँ, लड़कियां आपके सेंस ऑफ ह्यूमर की तरफ अट्रैक्ट होती हैं, इसका यूज करके आप लड़की को अपनी तरफ खींच सकते हैं। साथ में बहुत पुरानी सी बात अगेन जो बहुत यूजफुल है, आज भी मायने रखती है, वो है उनकी केयर करना। लड़कियों की केयर करना सीखिए, ये चीज़ें उनको बहुत अच्छी लगती हैं, बट ये केयर जेन्युइन होनी चाहिए। फेक बिहेवियर दिखा के आप कभी किसी लड़की का दिल नहीं जीत सकते, क्योंकि फेक परमानेंट नहीं होता। और आपका जो दिल आप जीतना चाहते हो ना, वो परमानेंट लेवल पे जीतना चाहते हो। आप ये नहीं चाहते कि बस आज मुझे पसंद करे कल मुझे हेट करे। I believe आप ये नहीं चाहते। इसलिए ज़रूरी है कि आप केयर भी करें बट जेन्युइन भी रहें, आप फेक ना हो। पता चले कि आप वो बनने की कोशिश कर रहे हैं जो आप है ही नहीं। कभी ना कभी तो आपकी सच्चाई सामने आएगी ना, फिर आप क्या करोगे। तो जेन्युइन तरीके से उनकी केयर करना सीखिए, दिखावे के लिए नहीं। इससे भी एक लड़की आपकी तरफ खिंचती है, आपकी तरफ बात करती है। एंड अगेन एक वो लड़का जो एक लड़की को सपोर्ट करता हो, उसके लिए हमेशा खड़ा हो, उसका ड्रीम अचीव करने में उसकी हेल्प करे, उसको पुश करे, उसको सपोर्ट करे, ये चीज़ एक लड़की को ज़रूर चाहिए एक पार्टनर में। ये चीज़ें लड़कियों को अट्रैक्ट करती हैं लड़कों की तरफ। तो मेक श्योर कि आप जिस लड़की को पसंद करते हैं उसको अपनी ज़िंदगी में चीज़ें करने के लिए मोटिवेट करें, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करें। वो क्या करना चाहती है उसके लिए आप उसको हेल्प करें, उसके ड्रीम को बड़ा करने में हेल्प करें, उसकी सहायता करें उसको अचीव करने में। इससे एक लड़की का दिल आपकी तरफ खिंचता है, वो आपको नोटिस करती है, आपको पसंद करती है। तो ये बहुत छोटी छोटी सी कॉमन बट बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो करके ही आप किसी लड़की का दिल जीत सकते हैं। बट इन सब में एक चीज़ को ध्यान रखना कि आपका जेन्युइन रहना, रियल रहना बहुत ज़रूरी है। होप ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। अगर यूज़फुल लगी है या फिर कोई कंप्लेंट है तो वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, ताकि मैं अपनी वीडियो को इम्प्रूव कर पाऊँ, आपकी शिकायत को दूर कर पाऊँ। चलिए अब मैं विदा लेती हूँ। अपना ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.